अगर आप लोगों को कम समय में चपाती के साथ में सर्व करने के लिए सब्ज़ी बनानी है तो ये रेसिपी परफेक्ट है। यहाँ पे मैंने आलू और टमाटर की सब्ज़ी बनाई है, जो खाने में एकदम स्वादिष्ट लगती है और कम समय में बनके तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे पतीला गर्म हो गया है तो मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा कुकिंग ऑयल। आप लोग चाहो तो घी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर हमें इसमें डाल देना है चुटकी भर हींग, आधा चम्मच राई और आधा चम्मच जीरा। कुछ करी पत्ते डाल देंगे। यहाँ पे मैंने एक प्याज को बारीक कट कर लिया है, इसे हमें डाल देना है। साथ ही में मैंने यहाँ पे करीबन आधा इंच अदरक को ग्रेट कर लिया है और तीन से चार लहसुन की कलियाँ मैंने ली हैं। थोड़ा सा मैंने लहसुन को क्रश कर लिया था। इसे अब हमें अच्छे से सौटे कर लेना है ताकि ये जो प्याज है अच्छे से भून जाए। प्याज जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, तब हमें इसमें डाल देना है टमाटर। एक बड़े साइज़ का टमाटर को मैंने बारीक कट कर लिया है और यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ का आलू को कट करके रख दिया था पानी में ताकि इसका कलर चेंज ना हो जाए। और मैंने दो हरी मिर्च को बारीक कट कर लिया था तो वो इसमें डाल दिया है। अगर आप लोगों को ज़्यादा तीखा पसंद है तो हरी मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें डाल देना है पानी। सब्ज़ी पकने के लिए जितनी पानी की ज़रूरत पड़ती है उतना पानी डाल देना है। साथ ही में मैंने इसमें डाल दिया है आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधे चम्मच से थोड़ा कम हल्दी का पाउडर, एक चम्मच शक्कर और स्वाद अनुसार नमक। इसे अच्छे से मिक्स करना है और इसे ढक के पकाना है तब तक जब तक ये सब्ज़ी अच्छे से पक जाए। आप लोग चाहो तो उबले हुए आलू भी ले सकते हो, लेकिन उबले हुए आलू डालने से पहले आप लोगों को टमाटर को अच्छे से पका लेना है। उसके बाद ही उसमें उबले हुए आलू डाल देने हैं, फिर थोड़ा सा पानी डाल के उसे और एक बार पका लेना है। तो यहाँ पे अभी पंद्रह मिनट हो गए हैं, आलू अच्छे से पक गए हैं। तो मैं अभी इसे मैशर से हल्का सा मैश करके ले रही हूँ, बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है, नहीं तो आलू जो है वो पूरी तरह से गल जाएगा। तो ये देखिएगा यहाँ पे अभी ये जो सब्ज़ी है ये अच्छे से पक गई है। आलू अभी मैश कर लिया है तो इसे फिर से हमें ढक के पाँच मिनट तक पका लेना है ताकि जो ग्रेवी है ना वो हल्की सी गाढ़ी बन जाएगी। तो पाँच मिनट हो गए हैं, अब हमें इसमें डाल देना है बारीक कट किया हुआ हरा धनिया। इसे अभी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये जो आलू और टमाटर की सब्ज़ी है यह भी बनके तैयार है। अगर आप लोगों को इसे गाढ़ा बनाना है तो इसे और थोड़ी देर तक पका के ले सकते हो। इसे आप लोग चाहो तो तुरंत सर्व कर सकते हो या फिर करीबन आठ से दस मिनट के बाद में। तो इसी तरह से आप लोग भी आलू और टमाटर की सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगी। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए रेसिपी के साथ में। Thank you so much for watching my video till the end. Take care and bye bye.